Ghatna Chakra में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आज का एजेंडा।
बिहार में नीतीश बनाम मांझी पर बीजेपी का यू टर्न, कहा नीतीश की तरह मांझी भी हैं भ्रष्ट। दिल्ली में फ्री वाईफाई के वादे पर आम आदमी पार्टी का यू टर्न, कहा सुविधा पूरी तरह मुफ़्त नहीं, लग सकती हैं शर्तें।
भारत में सियासत, वादे और उनके इरादों पे अगर आपको बात करनी हो तो आप कई तरह के उदाहरण आपके सामने हो सकते हैं। ये ताज़ा उदाहरण आज का है। बिहार में भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता सुशील कुमार मोदी ने मांझी सरकार को उतना ही भ्रष्ट बताया जैसे कि वो नीतीश को मानते हैं। उन्होंने ये भी कहा है कि जब भ्रष्टाचार मांझी अपने दामाद को पीए बनाया तो नीतीश क्यों खामोश रहे। साथ ही साथ नीतीश के नीतीश कुमार के जात के ही अरुण सिंह ने जब मांझी को शक्तिहीन किया तो उन्हें ठीक नहीं लगा। उन्होंने ये भी कहा कि आप बताइए, मांझी सरकार ने तो मांझी ने खुद को भ्रष्ट बताया और उन्होंने कमीशन लेने की बात भी कबूल ली, तो क्या आप ऐसा कहेंगे कि मांझी भ्रष्ट हैं? कई सवाल उन्होंने पूछे। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि नीतीश जितना भ्रष्ट थे उतना ही भ्रष्ट मांझी भी है। अब सवाल है कि अब तक मांझी के प्रति जो उनका आभार या आभार नहीं भी तो कम से कम ये था कि दया, सहानुभूति जो भी जता रहे थे उसके क्या मायने थे, वो क्या चाह रहे थे। एक तरफ बीजेपी ने यू टर्न लिया और दिल्ली में महज तीन दिन के बाद आम आदमी पार्टी के नेता अब कह रहे हैं, पूरे दिल्ली में आपने देखा होगा हर जगह पूरी दिल्ली में वाईफाई फ्री, वहाँ शर्तें लागू नहीं थी। वहाँ सेल के जगह पे जैसे सेल में होता है आप विज्ञापन देखते हैं उसमें नीचे एक एस्ट्रिक लगा होता है कि शर्तें लागू, उस विज्ञापन में वैसा भी कुछ नहीं था पूरे दिल्ली में। आज कह रहे हैं कि ये पूरी तरह से फ्री नहीं होगा, शर्तें लागू होंगी। सवाल है कि ये बात आप पहले भी क्यों नहीं कह सकते थे? क्या आप धोखा दे रहे थे, गुमराह कर रहे थे, चीट कर रहे थे, फ्रॉड कर रहे थे? ये तीन जो शब्द हैं क्या ये जायज हैं आम आदमी पार्टी के लिए? ये भी सवाल है। सबसे पहले हम आपको बता दें, हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार पुष्पेंद्र कुलश्रेष्ठ हैं और जेडीयू के नेता मिथिलेश प्रसाद हैं और हमारे साथ है हिमांशु शेखर जी, वरिष्ठ पत्रकार।
और राजनीतिक विश्लेषक। सबसे पहले हिमांशु आपसे जानना चाहते हैं, ये जो सियासी सियासत में जो यू टर्न होते हैं, ये कोई पहली बार नहीं है, इस तरह के यू टर्न होते रहते हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी के दोनों के यू टर्न में आप कोई फर्क देखते हैं या दोनों बराबर ही है?
नहीं, देखिए, जो आपने आम आदमी पार्टी के जो वादों को आपने विषय बनाया है, इससे मैं सहमत नहीं हूँ, इस विषय से ही मैं सहमत नहीं हूँ।
जी। नहीं, आपकी सहमति, जी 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 जी
मैं इसलिए मैं मैं अपनी, मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि मैं सहमत नहीं हूँ तो आप भी सहमत ना हो, मैं अपने विचार रख रहा हूँ।
जी।
मेरी राय में कोई भी राजनीतिक दल जब ये कहता है कि मैं सत्ता में अगर आया तो मैं रोजगार दूंगा,
हम्म।
तो ये अमूमन हर राजनीतिक दल का होता है। और वो उस समय संख्या नहीं बताता है कि एक हजार, एक लाख, पांच लाख। और आप ये कहें कि रोजगार कहा था तो सबको रोजगार कहां दिया, एक लाख को ही रोजगार दिया। उसने कहा था रोजगार दूंगा तो सौ फीसदी रोजगार होना चाहिए था, कोई युवा बेरोजगार नहीं रहना चाहिए।
मुझे लगता है आप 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 उदाहरण गलत ले रहे हैं।
नहीं, अब आपने नहीं नहीं हाँ।
जब आप ये कहते हैं प्रचार करके कि पूरी दिल्ली में वाईफाई फ्री, वाईफाई फ्री पूरे दिल्ली में, आप उसको कहते हैं अब कि ये फ्री नहीं होगा, इसमें पैसे भी लगेंगे।
फ्री, तो वाईफाई फ्री देने की यू टर्न कहां हो रहा है? नहीं नहीं, पैसे लगेंगे एक सर्टन लिमिट।
आप ये कहते हैं, आप ये ये चीजें तो क्या आप जब चुनाव के पहले बोल रहे थे तो आपको नहीं पता था?
देखिए ऐसा है, देखिए ऐसा है, पहले पहले पहली बात ऐसा है, ऐसा है दिलीप जी, दिलीप जी ऐसा है, नहीं नहीं नहीं, मेरी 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 बात सुनिए।
चुनाव से पहले क्यों ये आप, और चुनाव के बाद क्यों ये? मे, मेरा सवाल है कि चुनाव के बाद क्यों? जी
ऐसा है, अगर इस विषय से हम सहमत हो भी जाएं तो ये बहस अभी इमेच्योर्ड है।
नहीं नहीं सवाल नहीं नहीं आप सवाल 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 वो नहीं है।
ये इसलिए मेरी एक सेकंड, एक आप आप मैं समझ गया सवाल, आप मुझे वक्त तो दें।
जी जी जी
आप आप मीडिया के साथ दिक्कत ये है कि आप कंसीव कर लेते हैं चीजों को।
नहीं नहीं ये मेरा बयान नहीं है।
आप आप लोगों को आप बोलने तो दीजिए, आप सुनने, आप आपने ये तय कर लिया है कि मुझे गेस्ट से क्या सुनना है।
हाँ जी नहीं ये नहीं नहीं मैंने ये कोई तय नहीं किया है।
गेस्ट अगर वो ना बोले तो उससे समझ, मैं मैं मेरी बात तो सुन लीजिए।
ये सबसे पहली बात जी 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 जी
मैं ये कह रहा हूं कि आज बयान आए हैं, ठीक, बयान आपका विषय बन गया, ठीक, यहां तक भी मेरी सहमति है।
जी जी
मैं ये कह रहा हूं कि अभी सरकार का गठन होने दीजिए, प्रशासनिक निर्णय आने दीजिए, उसमें क्या होता है, किस तरीके से निर्णय लिए जाते हैं, क्योंकि प्रशासनिक निर्णय और प्रशासन से बाहर के बयान, ये दोनों दो चीजें होती हैं।
जी जी।
उनको शासन में जाने दीजिए, प्रशासन शुरू करने दीजिए, निर्णय आने दीजिए। वो निर्णय क्या होता है, वादों से कितना अलग होता है, वादों से अलग होता है या नहीं होता है, मुझे अभी वो deputy designate ठीक है, ठीक है, लेकिन अभी
Deputy deputy chief मिनिस्टर designate deputy chief minister designate Aam आदमी पार्टी के नंबर दो नेता। और मीडिया में आप मीडिया में जब आके ये बयान देते हैं तो इस बयान के पीछे आप ये सोचते हैं कि सिर्फ ये एक हमने बयान दिया और चले जाएंगे, इसमें कुछ मकसद होता है।
ऐसा है, मैं हाँ, मुझे लगता है बयानों पर बहस का कोई औचित्य नहीं है, निर्णय आ जाने का इंतजार करना चाहिए। बयानों पर कोई बहस होने का कोई औचित्य नहीं है, निर्णय आ जाए फिर बहस के लिए भी पाँच साल का वक्त है, आप उनको निर्णय पर घेरें।
जी।
अगर उन्होंने वादे किए हैं, वादे पूरे नहीं कर रहे हैं, तो आप निर्णयों पर घेरे ना।
नहीं नहीं, जो आप ये तीन दिन के बाद, मेरा सवाल है, आप चुनाव के समय में आप ये बात क्यों नहीं कहते हैं?
आप आप मेरा ये कहना है कि आप यही बहस, यही चर्चा निर्णय आ जाने का इंतजार कर लेते।
जी। जी।
जैसे आप केवल वाईफाई की बात क्यों कर रहे हैं? आज ही मनीष सिसोदिया का बयान इंटरव्यू मैंने भी सुना, मनीष सिसोदिया ने इतना तक कहा कि बिजली की बात है, बिजली मैं ये थोड़ी कर रहा हूं कि 50% कम कर दूंगा, मैं ये कर रहा हूं कि ऑडिट हो जाए, ऑडिट होने में 40% ही कम हो, 30% ही कम हो, बिजली सस्ती मिले, तो कंट्राडिक्शन तो है। जो आप ये मैं नहीं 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 मैं ये कर रहा हूं कि अभी उसको मैं विषय इसलिए नहीं बना रहा हूं कि निर्णय का इंतजार करना चाहिए, प्रशासनिक प्रक्रियाओं के बाद चीजें क्या उभर के आती हैं, क्या पता इस बीच में वो कोई रास्ता तलाशें, क्या पता वो अब क्या करेंगे, हमको इंतजार करना चाहिए।
नहीं, दो दो दो, दो बातें अलग अलग है। जी। जी। मैं आप वो क्या करेंगे सवाल वो नहीं है।
हाँ।
आप चुनाव से पहले मतदाताओं को भ्रमित करते हैं और चुनाव के बाद नया भ्रम पैदा करते हैं, क्या यह सवाल है?
देखिए भ्रम, देखिए ऐसा है दिलीप जी, जहां तक रही बात चुनाव के समय क्या होता है, ये आपके ही नहीं हर दल के साथ ये होता है।
जी। जी।
और आप एक पत्रकार के नाते नहीं, एक आम मतदाता के नाते मैं आपसे पूछता हूं कि आज की तारीख में हो सकता है 10% 20% ऐसे लोग हों जो मुद्दों पर या वादों पर वोट करते होंगे। आज की तारीख में भी भारत में शिक्षा का दर चाहे बढ़ गया हो, लेकिन मतदान करने की प्रक्रिया में बहुत ज्यादा का बदलाव नहीं आया है।
जी। जी।
वो मुद्दा ये ये देखिए, आप भावनाओं में बहकर चुनाव वोट करना, तमाम समीकरणों के आधार पर वोट करना, वो मुद्दों मुद्दों ये मुद्दों के वादों पर ये केवल ये जानिए कि ये देखिए, मेरा मेरा दिलीप मेरा दिलीप जी ये कहना है कि आज आम आदमी पार्टी ने अगर इतना बेहतर नतीजा दिया है तो मैं ये नहीं मानता हूं व्यक्तिगत तौर पर कि वादों का ही परिणाम है, ये भरोसे का परिणाम है।
दिल्ली का दिल्ली देखिए आप आप देखिए दो दो अलग अलग जी। ये वोट ये तमाम चीजें होती रही हैं भारत में, वादे भी किए जा रहे हैं। आम आदमी पार्टी, आम आदमी, सवाल ये देखिए दो सवाल, ये सवाल क्या है? आप जी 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 जी। चलिए चलिए भरोसे का भी परिणाम है। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद इस चर्चा को जारी रखेंगे, छोटे से ब्रेक के बाद। आज हम बात कर रहे हैं यू टर्न की, बिहार और दिल्ली में भी यू टर्न। बिहार में भाजपा ने यू टर्न लिया है मांझी पे, और दिल्ली में फ्री वाईफाई पे आम आदमी पार्टी का यू टर्न है।
पूरे आपको याद होगा कि पाँच साल केजरीवाल पूरे दिल्ली में वाईफाई फ्री देंगे, उसमें कोई नियम शर्त कोई लागू नहीं होता था। आज जो बयान आए हैं उसमें शर्तें लागू होती है, कितने देर के लिए फ्री मिलेगा, कितने देर के लिए पैसे लगेंगे, कितने पैसे लगेंगे, ये सारी बातें हैं। लेकिन जो सवाल है वो ये है कि, कि क्या आम आदमी पार्टी के नेताओं को ये स, ये पहले से पता नहीं था? यामीन चौधरी साहब, आज के यू टर्न को कैसे देखते हैं आप?
पहली बात तो अभी से इसके बारे में कुछ भी टिप्पणी करना मैं समझता हूँ कि प्रीमेच्योर है, कबल अज़ वक्त है। 24 घंटे हुए हैं, सरकार अभी तक बनी भी नहीं है, मेजोरिटी में हम आए हैं।
जी।
जो यू टर्न की बात आप कर रहे हैं वाईफाई के लेकर के, ये पहले से भी कहा गया कि पूरा अनलिमिटेड डाउनलोड नहीं होगा, उसके लिए कुछ
जी, आपके आपका आपके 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 वादे, आपके वो आ, मेरे पास है, मैं खोल के एक पेज निकाल के दिखा सकता हूं, आपने उसमें कहीं नहीं कहा है इसलिए। और इस पे हमने आपको अगर याद हो तो हमने इस पे चुनाव से पहले भी चर्चा किया था कि ये संभव नहीं है, ये वादे पूरा करना संभव नहीं है। और आपके प्रवक्ता ने कहा था कि उन्होंने दिल्ली डायलॉग के जरिए ये पहले से तमाम कैलकुलेशन किया जा चुका है।
देखिए, दिल्ली डायलॉग के ज़रिए डिमांड्स आई हैं, लोगों की एस्पिरेशंस का पता लगा, लोगों की उम्मीदों का पता लगा, उनकी परेशानियों का पता लगा।
जी,
अब उनको कैसे इम्प्लीमेंट करना है, क्या उसका तरीका होगा, उसके ऊपर तो बहरहाल वक्त चाहिए ना।
इसका पता नहीं था। जी। चलिए,
अभी कोई उसमें फैसला कौन बात तो आखिरी कोई आई नहीं है जिसको आप ये कह सकें कि ये आपने
तो जो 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 बयान दिए जा रहे हैं, ये ये बयान क्या अननेसेसरी है? नहीं, मनीष सिसोदिया के बयान गलत है, अननेसेसरी है, अनवारंटेड है।
नहीं नहीं नहीं, मनीष सिसोदिया जी का बयान अनवारंटेड नहीं हो सकता, बिल्कुल नहीं हम कह रहे हैं इस चीज़ को, लेकिन अनलिमिटेड डाउनलोड और ये सब चीज़ें तो नहीं हो सकती ना।
फिर
जितना हो सकता है, जितना जितना फिजिबल, देखिए जितना जितना फिजिबल है उतना ज़रूर होगा।
तो आप आप यही तो सवाल है कि ये आपको पता था कि नहीं हो सकती है, सबको पता था। जी, जितना फिजिबल है ये फिजिबल आप चुनाव के बाद तय करेंगे, चुनाव से पहले कुछ और, चुनाव के बाद कुछ और।
फिजिबल फिजिबिलिटी फिजिबिलिटी तो अब देखिए, फिजिबिलिटी तो अब एक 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 पॉइंट के ऊपर नहीं नहीं एक एक
दो चेहरे, दो जुबान, दो बातें। एक चुनाव से पहले आप बोर्ड लगाइए, मतदाताओं को लुभाइए, और फिर उसके बाद चुनाव के बाद उन्हें आप शर्तें बताइए।
दिलीप साहब, इसके ऊपर स्पेशलिस्ट बैठेंगे, बजट कैलकुलेशन होगी, कॉस्टिंग कॉस्ट इम्प्लीकेशंस भी देखा जाएगा, फिजिबल।
तो ये पहले नहीं बैठे थे, चुनाव के पहले नहीं बैठे थे, चुनाव के पहले आप क्यों नहीं बैठे थे? चुनाव के समय जब आपसे यही सवाल हमने पूछा था कि ये फ्री वाईफाई दिल्ली को कैसे देंगे आप, इतनी जनसंख्या को कितना देर में देंगे, कितना बैंडविड्थ देंगे, तो आपके प्रवक्ता यहां पे तमाम बोले कैलकुलेटेड है, ये होगा, फ्री वाईफाई होगा कंप्लीटली दिल्ली 24 घंटा फ्री वाईफाई।
हाँ तो थोड़ा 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 तो सब्र कर लीजिए, थोड़ा इंतजार कीजिए, सामने आने दीजिए, उसके बाद क्रिटिसाइज किया जाए, कमेंट्स किया जाए तो मेरा ख्याल ज़्यादा मुनासिब होगा।
थोड़ा सब्र कर ले, चलिए मिथिलेश जी थोड़ा सब्र करना चाहिए, चलिए ठीक है सब्र करिए।
हाँ
दिल्ली में
जी,
मिथिलेश जी।
देखिए
जी,
अभी तत्कालिक जो आम आदमी पार्टी के जो अरविंद केजरीवाल जी का कल शपथ ग्रहण है और शपथ ग्रहण होने दीजिए।
जी।
अभी जो अभी हम इतना अनुमानित कहें, उन्होंने कहा है, जो अच्छी बातें कहा है कि हम वाईफाई कितना सुविधा दे सकते हैं, उसका कोई लिमिटेशन उन्होंने नहीं किया है कि हम पूरा दे सकते हैं, कहीं की कैलकुलेशन करके हम जो है उसको पटल पर रखेंगे और उतना जनता को सुविधा मुहैया हम करेंगे।
जी। जी।
इसमें कोई ऐसी बातें नहीं है। और दिलीप जी कल जो है इनका शपथ ग्रहण है और जो बाधाएँ हुई है, अब देखिए बाधाएँ कि अगर हम आगे बढ़ करके।
जी। चलिए चौदह तारीख को आप शपथ ग्रहण आप शपथ ग्रहण का इंतज़ार करना चाहते हैं पुष्पेंद्र?
देखिए, एक बात समझने की कोशिश करिए कि आप पार्टी से ये सवाल क्यों पूछा जा रहा है कि इस देश में जो परंपरागत या ट्रेडिशनल राजनीति हो रही है उनके बारे में ये कहा जा रहा है कि वो झूठ बोलते हैं, भ्रष्टाचारी हैं और बोलने में भी भ्रष्टाचार करते हैं, पैसों का भी भ्रष्टाचार करते हैं, सामाजिक भ्रष्टाचार करते हैं और हम इनसे बिल्कुल अलग हैं। ये एक बड़ी बात है। आप पार्टी से अगर नहीं नहीं, आप पार्टी से अगर ये, और ये बात अभी कुछ दिन पहले तक लोग नरेंद्र मोदी और भाजपा से भी पूछ रहे थे, और जब लोगों ने पूछना शुरू किया कि 15 लाख रुपए बैंक में कब आएँगे, तो अभी हाल में पता चला कि उनके अध्यक्ष ने यह कहा कि साहब ये तो एक सियासी जुमला था,
हम सियासत में सुचिता के लिए आए
सियासी जुमला था।
उसको उस तरीके से नहीं लिया जा सकता। और मन की बात में भी नरेंद्र मोदी ने कहा कि भाई वो वहां कितने पैसे हैं और हैं कि नहीं हैं, मैं पार्टी के अध्यक्ष के नाते नहीं जानता, मैं प्रधानमंत्री के नाम से नहीं जानता, अब वो होगा तो देखेंगे। उसके बाद लोगों का रिएक्शन आया कि आप तो इतनी बड़ी जोर जोर से चिल्ला चिल्ला के पूरे देश के सामने कह रहे थे। सवाल यह है कि उनसे भी दो कदम आगे बढ़ के आप पार्टी के केजरीवाल साहब या उनकी पूरी टीम तमाम सारे टेलीविजन में, अखबारों में और मीडिया के सामने यही बयान दे रहे थे।
जी।
अब ये जो अगर और मगर है, सवाल ये नहीं है कि कल वो शपथ ले लेंगे फिर उसके बाद वो जो कहेंगे वो आखिरी वाक होगा, वो संवैधानिक वाक होगा, और आज जो कह रहे हैं वो संवैधानिक वाक्य नहीं है। बात यह है कि केजरीवाल या कहें या चाहे मनोज सिसोदिया कहें या और दीगर दूसरे लोग जो प्रोबेबल मंत्री हो सकते हैं, मेरा सिर्फ इतना पूछना यह है कि पिछली बार भी इन दो चीजों के ऊपर सवाल उठा था कि जब उन्होंने 700 लीटर पानी की बात कही थी तो उससे आगे 701 लीटर के ऊपर क्या होगा ये नहीं बताया था, बिजली इतनी देंगे और फिर उसके बाद उस पर कितना लगेगा ये नहीं बताया था, इसकी बड़ी नुक्ताचीनी हुई थी। मैं ये कह रहा हूं कि अभी पिछले तीन दिन के अंदर आप देखें कि वो प्रधानमंत्री से मिलने गए तो उन्होंने पूर्ण राज की बात की कि साहब पूर्ण राज के मामले में हम चाहते हैं वो करें, और वो ये जानते हैं खुद भी, उनके यहाँ भी बड़े लीगल एक्सपर्ट हैं और बहुत ज्यादा कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट भी हैं, उन लोगों को सबको पता है कि कितने उसके अंदर जो है पेच हैं उसके अंदर। दूसरी बात, वो राजनाथ से मिले तो पुलिस की बात, महिलाओं की सुरक्षा की बात की, ये भी उनको पता है कि ये भी अभी दो दिन में नहीं होने वाला है। तीसरा, उन्होंने जितने वादे अपने किए हैं, जो सबसे बड़ा वादा मैं मानता हूं जिसमें उन्होंने 900 अस्पताल, 500 स्कूल, 2 लाख टॉयलेट, 25,000 मकान और बीस कॉलेज। अब ये जिस वक्त वो ये वादा कर रहे थे उस वक्त शायद क्या उनको पता नहीं था, जब यो इनका हर प्रवक्ता टेलीविजन पे आके जोर जोर से ये कहता था और बोलने नहीं देता था किसी को कि साहब हमने चार महीने पूरी ताकत देश में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के लोग आए हुए थे, हमने उनसे एक एक चीज को देख करके जमीन पे उतर जाएगी हकीकत, इसलिए हमने वादा किया। अब इतने कॉलेज, इतने हॉस्पिटल, इतने मकान, इतने टॉयलेट जो बनने हैं वो आसमान पे तो बनेंगे नहीं, और दिल्ली की जमीन पे बनेंगे, और दिल्ली में जमीन डीडीए के पास है और डीडीए सेंटर के पास है, और वैसे भी डीडीए कहता है कि इतनी जमीन तो उनके पास नहीं है। तो ये जब वादा आपने किया था तो उस वक्त ये नहीं बताया था कि हम केंद्र सरकार से जमीन मांगेंगे और केंद्र सरकार देगी तो बनाएंगे और नहीं देगी तो हम कहेंगे कि देखिए केंद्र सरकार नहीं दे रही।
आप आप जी। आप आप कह रहे हैं एक तो आम आदमी पार्टी सियासत में सफ़ाई के लिए आए थे।
नहीं नहीं, मैं कह रहा हूं उनका पूरा चेहरा अलग था भाई। वो ये कह रहे थे कि हम कोई काम ऐसा नहीं वादा करने जा रहे, इसलिए ये सवाल उनसे उठ रहा है।
जी। जो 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 पुरानी
अगर वो ये कहें कि देखिए अगर जिस तरीके से अमित शाह ये कह सकते हैं कि वो सियासी जुमला था तो हमें भी कहने का हक है, तो फिर उनमें उनमें दूसरों में फर्क नहीं है।
जी। अगर आप अगर भारत
फिर ये क्लेम और ये चोला पहन के कि नहीं साहब हम तो दुनिया को बदलने आए हैं और सारे लोग चोर हैं, सारे लोग खराब हैं, सबको सर्टिफिकेट देते हैं।
जी जी जी।
भाई जब उनसे सवाल पूछेंगे तो अब आप ये कह रहे हैं नहीं नहीं सरकार बन जाए, ओथ ले लें, मंत्रालय में बैठ जाएं, उसके बाद आप ये सवाल उठाइए, तो मीडिया ये सवाल बाद में भी उठाएगा और अगर वो होगा तो उसके ऊपर दूसरा रुख लिया जाएगा।
चलिए चलिए
देखिए, बगैर सरकार बनाए तो ये चीज़ें हो ही नहीं सकती।
जी चलिए। रमेश जी, रमेश रतन जी बीजेपी, ठीक है यामीन साहब आपके पास भी लौट के आते हैं। एक बार हमारे साथ रमेश जी हैं, भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं, उनसे भी राय लेते हैं, उनकी भी सोच लेते हैं, उनकी क्या समझ है इस मामले पे। क्या कहते हैं रमेश जी? बिल्कुल अभी अभी शपथ लेने दें, अभी इंतजार करना चाहिए पांच साल।
आप आ, नहीं आ, सबसे पहले तो शपथ लेने के लिए आ, और उनकी पार्टी को जिस जनादेश के द्वारा आए हैं उसके लिए उनको मुबारकबाद देते हैं। लेकिन एक चीज़ उनकी बड़ी विडम्बना है कि शपथ नहीं ली और शपथ जिस चीज़ के लिए ले रहे हैं मुखिया बनने के लिए, ये सारा संदेश, सारा पैगाम जिस तरीके से देश की जनता के सामने कहा कि हम वो हैं जो कोई और नहीं है, हम वो की परिभाषा उन्होंने एक ऐसे स्तर से शुरू की जिस पर बीच में टिप्पणियां लोगों ने की कि आप टाटा स्टील से आए, आप आईआरएस से लौटे, आप अन्ना मूवमेंट से लौटे, और आप जो है उनचास दिन के उस श्रृंखला को भी देखा कि जनता दरबार के ऊपर छत पर भी चढ़ गए।
जी।
मतलब यू टर्न की परिभाषा को चलते चलते अभी जो है जिस दिन जनादेश आया उसी दिन उनका एक नया यू टर्न हो गया कि भाई मुझे तो इस जनादेश को देख करके ही डर लग रहा है। ये असलियत तो उसी दिन उनका जो पर्दाफाश हो गया जब जनादेश को देख करके, चूंकि उन्होंने जो एक शब्द बाग दिखाया कि देश के देश का जो बजट है उस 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 नहीं, हम तो हम तो जो जो हालात हैं उसको स्वीकार कर रहे हैं कि हमारे उस स्तर को, लेकिन हमने वो सब्जबाग नहीं, सबका साथ सबके विकास नहीं, एक एक आप आ, नहीं आ, नहीं नहीं ये आ, उसका उसका टाइम टाइम भी जो है क्लियर कर दिया गया कि आ, हमको बीस तक जो है
वो तो आप भी दिखा रहे लेकिन आप जीत नहीं पाए, दिखा तो आप भी रहे थे। जी। नहीं, सब्जबाग आपने भी ऐसे दिखाए थे जो कभी आपने कहा था जहां झोपड़ी वहीं मकान, वो भी पूरे होने वाले नहीं थे कभी। जी।
नहीं रतन जी
आ, करना है।
नहीं नहीं, उसमें
दूसरा
रतन जी रतन एक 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 लाइन एक
बहुत फ़र्क है, बहुत फ़र्क है, बहुत फ़र्क
जी
लाइन एक लाइन।
है।
जी।
आप 2020 में बनाए 22 में बनाए।
भाई।
कनॉट प्लेस की झुग्गी के ऊपर जहाँ कनॉट प्लेस में झुग्गी है वहीं पे मकान बना के देंगे आप झुग्गी वाले को। आप साउथ दिल्ली के अंदर जो झुग्गी है उसको वहीं मकान बना के देंगे। ये तो ब्रॉड डे लाइट आप झूठ बोल रहे हैं। और चाहे 2040 का निकल ले वहाँ बनी नहीं सकती है।
थे।
वो ज़मीन खरबों की है डिफेंस की ज़मीन के ऊपर झुग्गी है, आप उसके ऊपर बिल्डिंग बना देंगे।
खैर, वहाँ आप नहीं जीते।
पुष्पेन जी आप ये जो है कंपैरिजन आप
जी।
नहीं नहीं, मैं आपके
पार्टी के
नहीं नहीं
स्टेटमेंट की बात कर
उसने आप पार्टी को उससे एक
कंपैरिजन तो वादे में है, अभी इरादे
कंपैरिजन नहीं कह रहा, आपके वादे की बात कह रहा हूँ।
नहीं नहीं एक और मैं आपके आपके चैनल के माध्यम से एक और स्पष्ट कर दूँ ये बड़ा एक जुमला जुमला जो तैयार हो गया पंद्रह लाख का
जी।
जी।
एक अप्रोक्सीमेटली एक सिस्टम का हमारा इतना बैंक में पैसा नहीं वो जुमला बहुत घूम रहा है।
झुग्गी पे जवाब दीजिए, झुग्गी पे जवाब दीजिए।
वो नहीं नहीं झुग्गी पर भी कह रहा हूँ
आपने कहा जहाँ झुग्गी वहाँ मकान।
जी।
झुग्गी पर भी कह रहा हूँ हर हर गरीब के लिए हर झोपड़ी के लिए छत चाहिए उसको रहने के लिए
ये बात आपने नहीं कहा था।
आपके प्रधानमंत्री ने कहा जहाँ झुग्गी वहाँ मकान, मैं यह कह रहा हूँ, आप इस पे आइए।
आपने बड़े बड़े आप देखिए अगर आप अपने आप अपने प्रचार को भी, जो अरविंद केजरीवाल जी का प्रचार था, जी तो अगर आपका प्रचार गलत नहीं था तो फिर आम आदमी प्रचार ठीक है।
ऐसा है पहला पहला तो ये बता दूँ कि ये गलत फहमी का शिकार आप आ, आप झूठ का कंपैरिजन नरेंद्र मोदी के साथ करना एक एक आप
र, रमेश जी र,
अरे नरेंद्र मोदी जी ने बयान में कहा यार,
पार्टी का करना बिल्कुल गैर बुनियादी है।
नहीं वो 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 आप देखिए आपके यहाँ प्रचार था।
नहीं नहीं गैर बुनियादी है मैं बार बार कह रहा हूँ जहाँ झुग्गी वहाँ मकान वाली
रमेश जी ये प्रचार आपने दिल्ली में किया था और जिस तरह से आज हम सवाल उठा रहे हैं आम आदमी पार्टी इनका भी प्रचार है उन्होंने शर्तें नहीं लगाई थी। आप हार गए वो जीत गए आज वो यू टर्न ले रहे हैं।
इसलिए सत्ता में है, इसलिए उनसे पूछा जाएगा।
लेकिन जी लेकिन कुल मिलाकर के जो बुनियादी सवाल ये नहीं है कि आप यू टर्न क्यों ले रहे हैं। सवाल ये है कि आप जिस सियासत को ठीक करने आए थे आप जिस सियासत में सुचिता की बात करने आए थे आप जिस सियासत में वादों को अपने इरादों नेक इरादों के ज़रिए आप लोगों तक पहुँचना चाहते थे वो लोग भी अगर यू टर्न लगे लेने लगे तो लोग सियासत पे राजनेता पे सियासतदानों पे जी।
वायदा नेक है इरादे भी नेक है नियत भी साफ़ है और वो निश्चित ही देश हित में जनहित में होगा।
चलिए लास्ट वर्ड हिमांशु।
उसमें कोई यू टर्न वाला शब्द बिल्कुल नहीं है।
सवाल नहीं नहीं यू टर्न शब्द है।
दूसरी चीज़ नहीं है बिल्कुल नहीं है।
आप आपके लिए भी है। अभी आपके वो आते हैं आपने यू टर्न अभी लिया मैं आता हूँ बिहार पे आता हूँ आपको बताता हूँ।
आप नहीं नहीं बिहार का चलिए यू टर्न उस पर बता देते हैं।
जी।
यू टर्न वाला कहीं शब्द की कहीं एक टिप्पणी आई हो या उनको कहा हो कि हम समर्थन दे रहे हैं।
मैं अभी आपको आपको अभी सुनाता हूँ अभी सुनाता हूँ अभी सुनाता हूँ एक एक छोटे से हिमांशु।
हाँ, हाँ, लेकिन एक असंवैधानिक परिभाषा के लिए यू टर्न परिभाषा को आपके आ, आपके नेता के यू टर्न को बीजेपी के उससे जोड़ने का कार्य मत करिएगा।
आप जब सियासत में सियासत को ठीक करने आते हैं एक नई सियासत की शुरुआत करने आते हैं जब आप देश के सामने ये कहते हैं कि मैं दिल्ली में वो सियासत जो अभी पारंपरिक जो पार्टियाँ हैं वो नहीं दे पा रही है। सवाल इसलिए ज़्यादा उठते हैं सवाल इसलिए नहीं उठते हैं कि आपने वादे किए। पैंसठ साल छियासठ साल से तमाम पार्टियाँ घोषणा पत्र निकालती हैं घोषणा पत्र प्रचार करती है उसके प्रचार के बाद चुनाव के बाद उस पर यू टर्न भी होते हैं भूल भी जाते हैं। लेकिन अरविंद केजरीवाल के लिए आम आदमी पार्टी के लिए इसलिए है कि चौवन परसेंट लोगों ने एक मैसिव मैंडेट दिया उस भरोसे के साथ।
सवाल है कि क्या उन भरोसे, उस भरोसे पे लोग सवाल नहीं उठाएँगे आज?
जी, सवाल देखिए, चूँकि एक्सपेक्टेशन ज़्यादा है तो सवाल भी ज़्यादा होंगे, इसमें कहीं दो राय नहीं है।
अगर आप इस तरह जी
लेकिन मेरा ये कहना है कि थोड़ा इंतज़ार करने में कोई नुकसान नहीं है, थोड़ा समय सरकार को काम करने दिया जाए,
चल, थोड़ा इंतजार करने में कोई नुकसान नहीं। जी
दिलीप जी किसने कहा था कि शपथ लेने से पहले आप ही अपने प्रोजेक्ट को आप पर्दाफाश कर लें, आप ही डर जाएँ, आप ही अभी ओथ नहीं लिए, सारा सिस्टम पहले जो डिफाइन पहले कर दिया,
उसके बाद
अभी आपसे भी पूछेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद।
वाईफाई को पहले डिफाइन कर दिया, ये तो ओथ लेने के बाद जो भी कुछ था।
रमेश जी आपसे भी पूछेंगे, यही सवाल आपके लिए आएगा छोटे से ब्रेक के बाद। Ghatna Chakra में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दिल्ली के बाद चलते हैं पटना। बिहार में नीतीश बनाम मांझी पर बीजेपी ने यू टर्न ले लिया है। अब तक बीजेपी मांझी के साथ सहानुभूति रख रहे थे और नीतीश पे हमला बोल रहे थे। आज उन्होंने कहा है कि जिस तरह से नीतीश भ्रष्ट हैं उसी तरह से मांझी भी भ्रष्ट हैं, जिस तरह से मांझी भ्रष्ट हैं उस तरह से नीतीश भी भ्रष्ट हैं। इस बयान का क्या मतलब है, क्या सियासी मायने हैं, ये समझते हैं। सबसे पहले क्या हिमांशु ये समझा जाए कि जो अब तक हालाँकि कुछ बीजेपी के स्पष्ट संकेत कभी नहीं दिए, नहीं वो देखते हैं, लेकिन आपको ये सिर्फ इस तरह के बयानबाजी के पीछे जाहिर है सियासी मकसद होता है।
तो बयान अगर हो तो पहले बयान
क्या सियासी मकसद आपको दिख रहा है?
देखिए, सियासी मकसद जैसा आपने कहा, बीजेपी की पूरी कोशिश ये है कि चीज़ों को उलझा के रखा जाए और तब तक उलझाया जाए जब तक कि नीतीश कुमार और जेडीयू खुद अपने आप इतना उलझ जाए कि उन लोग, उन लोगों के पास कोई रास्ता न बचे। और हर राजनीतिक दल के लिए, क्योंकि आप अगर आज सुशील मोदी के, जी जी, आज अगर आप सुशील मोदी के बयान की चर्चा कर रहे हैं तो आप जब से ये क्राइसिस शुरू हुआ है तब से अगर बीजेपी के तमाम बयानों को आप देखें तो आपको उसमें अंतर्विरोध साफ झलकेगा।
अपने विरोधी को उलझाने की रणनीति। जी। जी।
और ये राजनीति में अगर हो रहा है तो बहुत गलत नहीं हो रहा है, क्योंकि राजनीति तो यही है, अदरवाइज तो ये समाज सेवा होता, समाज सेवा में चीजें ब्लैक एंड व्हाइट होती हैं।
राजनीति यही है
राजनीति में ये तो राज है, सीक्रेसी, राज मतलब सीक्रेसी, राज, यहाँ राज मतलब सीक्रेसी भी है।
जी। यहाँ पे जी।
ये तो सब बहुत कुछ राज रखना पड़ता है कि हम क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, ये सब कुछ बोला थोड़ी जाता है, बोल के किया जाएगा तो वो पत्रकारिता होती है।
जी जी। तो ये है राज,
जो बोले बिना बोले किया जाए और जरूरत से ज्यादा बोला जाए वही तो राजनीति है। अभी जरूरत से ज्यादा बोलने पर आपने चर्चा की, अब आप अब अलग बोलने पर आप चर्चा कर रहे हैं।
तो ये स्पष्ट जी।
इससे पहले दिल्ली में जरूरत से ज्यादा बोलने पर आपने चर्चा की, अब यह है कि अलग तरीके से बोलने पर आप चर्चा कर रहे हैं, यही तो राजनीति है।
तो ये, जी तो ये
ब्लैक एंड व्हाइट अगर हो जाता,
अभी इस इस, इस, इस राजनीति का मकसद क्या है भारतीय जनता पार्टी का?
मकसद मैंने कहा ना कि चीज़ें, मैंने जो आप, मैंने जो आपको कहा कि अभी तक निर्णय अंतिम तौर पर नहीं हुआ है, जो मेरी राजनीतिक समझ है।
चीज़ों को उलझा के रखने से बीजेपी को फ़ायदा होना है। जी।
ये निर्णय करेंगे अंतिम समय, हो सकता है, ये भी संभावना है कि सदन में विश्वास मत या वोटिंग की नौबत ही ना आए।
जी। जी।
हो सकता है कि राज्यपाल का विवासन हो जाए और मांझी जी जाके इस्तीफा दे दे।
जी। जी।
मकसद पूरा यह है, जिस तरीके से स्क्रिप्ट <clears throat> लिखी गई है उसमें अभिवासन के माध्यम से सरकार की नीतियाँ, सरकार का विजन और उस नीति और विजन डॉक्यूमेंट में इस तरीके से चीज़ें लिखी जाएँगी, इस तरह की चीज़ें पेश की जाएँगी कि ताकि नीतीश सरकार को कटघरे में खड़ा किया जा सके। और मांझी जी को इस तरह के माहौल बनाया जा रहा है ताकि मांझी जी सदन तक पहुँचे, अभिवासन हो, बीजेपी वो माहौल बना रही है।
जी। चल
ऐसा ना हो कि इस माहौल से पहले ही, राज्यपाल के अभिभाषण से पहले ही मांझी जी चले जाए।
चले जाए। तो आपसे रमेश जी दो सवाल हैं।
जी।
एक सवाल, अभी तक सहानुभूति रखने वाली भारतीय जनता पार्टी को अचानक मांझी जी भ्रष्ट नीतीश के तरह क्यों दिखने लगे? पहले तो ये यू टर्न ये क्यों हुआ है?
एक तो इस बिहार वाले मैटर पर किसी भी भारतीय जनता पार्टी के लीडर ने कहीं भी आ, समर्थन देना न देना, साथ रहना न रहना, किसी भी व्यक्ति की टिप्पणी कोई नहीं है।
जी।
एक चीज की टिप्पणी है, थी, आज भी है, रहेगी।
जी।
ये जो प्रक्रिया है असंवैधानिक है और क्योंकि केसी त्यागी जी हमारे मित्र भी रहे हैं, आ, ये एक प्रेशर को बनाने का एक फॉर्मूला है उन्होंने।
जी।
और ये बिल्कुल मैं बहुत, मैं तो आश्चर्य कर रहा हूँ कि इतने बड़े अनुभवी जनता दल में शीर्ष नेतृत्व को जो जिनके साथ मैं भी बहुत लंबे टाइम तक रहा हूँ, इस प्रेशर से संवैधानिक सिस्टम कभी नहीं बनता।
जी। जी।
जो एक विधानमंडल का लीडर नियुक्त होने के बाद जिसने ओथ ले ली, ओथ लेने के बाद प्रोसीजर है ही नहीं कि प्रेशर कोई किसी टाइप का प्रेशर लगा ले।
जी। जी।
आ, तो ये जो असंवैधानिक शब्द पर बीजेपी का हर लीडर ने बोला है, यू टर्न वाला शब्द अभी तक यू टर्न तो जब कहा जाएगा जब हमने पहले कुछ कहा हो और अब उससे करेंगे, ऐसा नहीं करेंगे। किसी भी नेता का एक भी कोई भी बयान ऐसा नहीं है किसी भी टाइप से।
जी।
और दूसरा चीज एक और है कि अब ये जो सहानुभूति के दौर पर बीजेपी के सुशील मोदी जी लीडर क्या कहा ऐसा मेरी जानकारी में नहीं है, और ऐसा आ, कुछ कहा हो तो पार्टी आ,
मैं मेरा एक पहले और सवाल है, फिर मैं आपको बताऊँगा।
जी।
आप कह, आज बीजेपी ये तो कह नीतीश के तरह मांझी भी भ्रष्ट हैं और नीतीश कुमार के साथ आपने सत्रह साल तक सत्ता, बिहार में भी दस साल, नौ आठ साल आपने वहां की सरकार चलाई, तो क्या नीतीश कुमार उस समय भी भ्रष्ट थे और आपने एक भ्रष्ट व्यक्ति को लगातार समर्थन देते रहे?
देखिए चीज़ भोगने के साथ साथ एहसास नहीं होती। अगर ये सारा सिस्टम में कहीं ये विडम्बना नहीं होती तो उनका साथ भी नहीं छूटता। मैं नहीं नहीं सिस्टम नहीं, नहीं जो जो आकलन है उनका आकलन भी मैंने बहुत करीब से जब क्षमता का जब क्षमता जनता दल का जो विलय था उस समय भी मुझे मालूम है किस तरह से चला और उनका जो अपना जो तरीका है उसमें रामविलास पासवान जी ने भी टिप्पणी की है कि वो सत्ता के बिना न रहने की उनका स्वभाव है और सत्ता में जो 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 भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार का जो फॉर्मूले हैं भ्रष्टाचार के जो फॉर्मूले हैं वो पार्टी के वो फ्लोर पर भी सारा सब चीजें आ गई हैं, उसमें कोई चीज छिपी नहीं।
ये सिस्टम के विडंबना है। जी। जी। आप जी। नहीं नहीं एक एक दो अलग सवाल अलग है मेरे। आपने आज आपने जो दो जी। जी। चलिए। चलिए चलिए मिथिलेश जी मिथिलेश जी जो कुछ बिहार में जो कुछ हो रहा है वो अभी 20 तारीख तक होने की संभावना है।
ये तो देखिए, ये तो इतना लंबा समय तो लगना ही नहीं चाहिए था। जिस टाइप से राज्यपाल जी का मूवमेंट हुआ और उनकी जो स्टेटमेंट आई, ये बड़ा ही भारतीय राजनीति में ये प्रथम ऐसी घटनाएँ जो है घटी है।
जी।
दूसरी बात कि आज जो भारतीय जनता पार्टी के नेता सुशील कुमार जी ने कहा है कि नीतीश कुमार भ्रष्ट और प्लस मांझी जी भ्रष्ट।
जी। जी।
अरे भाई, सत्रह साल आपको समझ में नहीं आई, दो टर्म आप मुख्यमंत्री रहे, डिप्टी सीएम के रूप में आप भी रहे, इसका मतलब है कि आपके भी अंदर जो है वो बू था, यानी आप भी भ्रष्ट थे। अगर नीतीश कुमार भ्रष्ट थे तो निश्चित रूप से जानिए सुशील कुमार मोदी भी भ्रष्ट थे।
जी।
और भारतीय जनता पार्टी का यह इतिहास रही है कि आज कहीं ना कहीं लोग इन मामलों में फंसते नजर आते हैं।
जी।
दो दिन में स्वास्थ्य मंत्री को हटाना, दो दिन में रेल मंत्री को हटाना, अरे
मिथिलेश जी
जी।
भाई कहीं ना कहीं इन भावनाओं से जुड़ा हुआ है।
मिथिलेश जी
जी।
मिथिलेश जी
और हम समझते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की जो नियत है, जिस टाइप से बिहार की घटनाएँ मांझी जी की जिस टाइप से उलझन में डालना, और, और एक कहा जाए कि एक ऐसे व्यक्ति को जो व्यक्ति वास्तविक में एक मूवमेंट लाना चाह रहे थे, उस मूवमेंट में उनको फंसाने का काम किया है, ये बड़ा ही दुर्भाग्यपूर्ण है।
किस मूवमेंट की बात
मिथिलेश जी मिथिलेश जी
जी।
करते हैं मिथिलेश जी?
मिथ,
आज
चलिए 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 हमारे जी।
मूवमेंट को बहुत करीब से देखा है, कौन सा मूवमेंट है?
नो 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 नहीं नहीं रतन जी
चलिए।
अगर अगर उनकी हालत अगर ये दयनीय न होती तो फिर ये बंधन क्यों छूटता?
रतन जी।
दूसरी चीज, वहां जो जो रूप बना रखा है पूरी तरह से, आज भ्रष्ट की बात करते हैं, आज पूरा जमावड़ा वही है, भ्रष्ट लोगों का जमावड़ा इकट्ठा हो गया है।
नहीं तो आप उसी भ्रष्टाचार में तो आप भी
आ, ज,
मिथिलेश जी
थे।
उसका हिस्सा आप भी तो रहे।
रतन जी रतन
उसका हिस्सा
आज जो है,
हाँ
उसका हिस्सा हम
आज हट
आप भी तो
नहीं रहे,
जाने के बाद आप भ्रष्ट हो गए,
रहे।
हमारे दामन पर दाग
और जब
सत्रह साल तक रहे आप उसका
नहीं लगा सकते।
साथ, आप जब साथ थे तो
हिस्सा।
दामन जो है जिस तरह
और फिर
अच्छी थे,
का आपका रहा,
मिथिलेश जी।
जब हट जाने के बाद आप आपका जो है पता नहीं ठीक क्या नहीं, टुकड़े हो सकते हैं,
एक भी व्यक्ति उस दामन के रेड एंट्री से बचा नहीं है, और इसलिए दिल के टुकड़े हजार हुए, कोई यहां गिरा कोई यहां गिरा, अपनी अस्मिता को बचाने के लिए लग रहे हैं,
मिथिलेश जी मिथिलेश जी
टुकड़े हो सकते हैं,
अस्तित्वहीन
मिथिलेश जी
लेकिन, लेकिन इस जिस टाइप से आपने बिहार में उलझन पैदा करवाया है, आप
हो गए हैं। और एक और भी बात स्पष्ट कर दूं मिथिलेश जी, ये मोदी जी का जो पैगाम है उस अस्तित्वहीन लोगों का जमावड़ा इकट्ठा हो गया है और आप भी अभी आप पार्टी के लिए सपोर्ट कर रहे थे, ये अस्तित्वहीन लोगों का जमावड़ा है।
आप जिस टाइप से बिहार में अस्थिरता पैदा करने का काम किया है, यह बड़ा ही राज, भारतीय राजनीति में दुखद है।
कुछ भी नहीं बचा है, कुछ बचा ही नहीं आप लोगों के पास अब।
अरे मिथिलेश जी मिथिलेश जी, इस पे एक छोटा सा बस मुझे जवाब चाहता हूँ मैं आपसे, अगर आप दे सकें। जो कुछ सुशील मोदी ने मांझी साहब की शान में आज कसीदे कड़े हैं कि वो भ्रष्ट हैं, वो बुरे हैं, वो खराब हैं, इस पे सिर्फ़ इस पे प्रतिक्रिया दीजिए। उन्होंने नीतीश के बारे में क्या उस पर छोड़ दीजिए। जो मांझी के बारे में बीजेपी ने बोला है सुशील मोदी ने, उस पर आपकी प्रतिक्रिया क्या है?
नहीं तो आप बात है, पहले पहले सुनिए सुनिए, आज जो है मोदी जी कह रहे हैं
बस मुझे इतने का ही जवाब चाहिए फिर। जी। अरे मैं मोदी, हाँ।
जी।
आ, पहले बात समझिए Pushpendra ji, जो मोदी जी कह रहे हैं कि भाई नीतीश कुमार भ्रष्ट, मांझी भ्रष्ट, अरे भाई आपने लंबे समय तक के आप भी डिप्टी सीएम रहे।
जी जी जी, please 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 please. अरे मैंने कहा भाई मिथिलेश जी, नीतीश जी को छोड़ दीजिए, मांझी जी को जो भ्रष्ट उन्होंने कहा सात पंद्रह दिन के बाद, इस पे आपकी प्रतिक्रिया, नीतीश जी को छोड़ दीजिए, मान लिया गलत कहा मांझी जी पे।
नहीं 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 मांझी जी मांझी जी का जो आज स्टेटमेंट आया है, वो अपने खुद अपने स्टेटमेंट में कि जो आज ठेकेदारी प्रथा है उस पर उन्होंने स्वयं वक्तव्य दिया है।
जी।
कमीशन की बात।
जी।
और कमीशन की बात ऊपर से लेके नीचे तक जाती है। अरे भाई नहीं नहीं आज बिहार की बातें क्यों?
तो क्या क्या जो हिमांशु कह रहे हैं कि यहाँ पे तमाम तमाम चीज़ों को स्पष्ट नहीं कर, जी।
नहीं नहीं दिलीप जी बिहार की ही बातें क्यों?
जी।
इसका मतलब है कि अगर वह सच्चाई से बखान कर रहा है, वह मुख्यमंत्री अगर कर रहे हैं मांझी जी, तो ऊपर से लेके प्रधानमंत्री तक के भारतीय राजनीति पूरा गंदा है, इस
जी।
नहीं, मैं मैंने ये सवाल
बात को मानना पड़ेगा।
कहाँ ले जा रहे हो?
यहाँ यहाँ भारतीय
बिहार को
मैंने
राजनीति में
बिहार में ही छोड़
मैंने ये
जी।
दो, ऊपर क्यों ले जा
no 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 no
अरे गजब,
रहे हो?
मैंने तो ये सवाल आपसे सिर्फ़ इसीलिए पूछा था।
आप आप बिहार की चर्चा में अगर
बिहार
चलिए
मिथिलेश जी,
अगर वो कह
चलिए।
मैं
ऐसा है
रहे हैं कि
यहाँ पर
ना, वहाँ
जी।
यहाँ पर दिलीप जी
मत जाइए, वहाँ तो जहाँ सबका
एक
ऊपर से लेकर
बोलना शुरू हो
सेकंड मिथिलेश जी,
नीचे तक की भारतीय
गया है।
एक सेकंड एक सेकंड मिथिलेश
राजनीति पर चर्चा
वहाँ मत जाइए, वहाँ मत
जी, एक सेकंड एक सेकंड
करनी चाहिए,
जाइए, वहाँ सबका मन देखिएगा।
मिथिलेश जी, एक सेकंड
बिहार की चर्चा।
मैंने मैं
मिथिलेश जी, एक सेकंड जी, हिमांशु।
जी यहाँ दिलीप जी मैं ये तमाम बहस के बीच में एक आ, मैं जैसा अभी वहाँ चल रहा है एक संवैधानिक संकट जैसी स्थिति बन गई है।
अच्छा प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़।
जी।
यहाँ पर एक सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जो है जिस पर किसी का ध्यान नहीं जा रहा है, राज्यपाल महोदय ने यह कहा कि हालाँकि संवैधानिक पद होता है वो चर्चा से परे होते हैं, उन पर टीका टिप्पणी नहीं की जा सकती है।
जी।
बावजूद इसके परिस्थिति ऐसी आई है कि आज संवैधानिक पदों की क्या मर्यादा रही है ये अब सब जानता है।
उस पर सवाल है।
विषय ये है कि जैसा राज्यपाल महोदय ने आज मीडिया में बयान देकर कहा कि नीतीश कुमार को क्या जल्दबाजी थी, जब 20 तारीख को सदन आहूत कर लिया गया था तो सदन आहूत कर लेने के बीच में फिर दोबारा सदन बुलाए जाने का कोई औचित्य नहीं था, इसीलिए मैंने 20 तारीख को जो सदन आहूत है उसी में विश्वास मत हासिल करने का निर्देश दिया है।
जी।
यहां तक चीजें संवैधानिक है।
जी।
अब जो नीतीश कुमार सवाल उठा रहे हैं वो भी असंवैधानिक नहीं है, ठीक है, उनकी जल्दबाजी असंवैधानिक हो सकती है। यहां पर एक टेक्निकल पेज ये है कि 20 तारीख को सदन में जो विश्वास मत हासिल करने को कहा गया है तो वो सत्र की पहली कार्रवाई होनी चाहिए थी।
जी।
वो अभिभाषण से पहले विश्वास मत होता, उसके बाद अभिभाषण होता।
जी।
जो नीतीश कुमार कर है, ये देखिए राज्यपाल महोदय ये निर्देश दे सकते थे कि पहले विश्वास मत हो जाए, उसके बाद सदन की कोई कार्रवाई हो। जिस सरकार पर, जिस पूरी व्यवस्था पर यह संदेह है कि ये इनके पास बहुमत है या नहीं है, ऐसे में संवैधानिक पद पर जो बैठे व्यक्ति हैं, क्या वो खुद को हँसी का पात्र बनाएँगे?
उनके पास बहुमत नहीं है। जी। जी।
क्या वो ऐसी सरकार का अभिभाषण पढ़ेंगे जो दो मिनट के बाद हो सकता है गिर जाए? अगर विश्वास मत अभिभाषण के बाद विश्वास मत हो और सरकार गिर गई या मांझी जी ने इस्तीफा दिया, तो फिर उस अभिभाषण का क्या होगा?
जिसको उन्होंने प्रेजेंट किया है।
जी, ये एक बहुत बड़ा सवाल है, एक तकनीकी चीज है।
जी।
इसलिए इन राजनीति में जो मैंने कहा कि राजनीति में चीजें साफ नहीं होती हैं, लेकिन संविधान हमारा साफ है। इस संविधान की रक्षा करने के लिए इसको राजनीति की बलि नहीं चढ़ानी चाहिए। जो आज हो रहा है इसमें हमारी संवैधानिक, देखिए युवा वर्ग है, आज युवा वर्ग का राजनीति के प्रति मोह क्यों भंग हो रहा है, आज गलत धारणा क्यों बन रही है?
जी, लेकिन
ऐसी परिस्थितियों का निर्माण आप करेंगे, ऐसी परंपराओं का आप निर्माण करेंगे, तो आप युवा वर्ग किस चीज का उदाहरण लेगा? इन्हीं चीजों का तो उदाहरण लेगा।
ले, ले, लेकिन इसमें जो संवैधानिक प्रक्रिया है उस पर
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
नहीं नहीं, लेकिन अभी बहस इस बात पे हो रही है कि भारतीय जनता पार्टी और आप पार्टी जो यू टर्न ले रही है, अभी संवैधानिक प्रक्रिया की बात नहीं हो रही कि क्या वहाँ गलत है
टिप्पणी नहीं की जा सकती उस पर टिप्पणी नहीं की जा सकती। जो
तो उसमें जी
सही है, वो तो सेकंड इशू है, उस पर तो बहस ही नहीं हो रही। सवाल यह है जो मैं मिथिलेश जी से बार बार कह रहा हूँ कि पिछले दस दिन से आपके हर बड़े नेता ने, चाहे वो अध्यक्ष हो, चाहे नीतीश जी हो या दिल्ली में जो त्यागी जी हो, लगातार एक ही बात हो रही है कि मांझी जी जो है वो अमित शाह की लिखी जो है स्क्रिप्ट पढ़ रहे हैं और मांझी जी मोदी से मिलने के बाद हॉर्स, तो ये जो तमाम सारी बातें हैं इस बयान के बाद वो कहाँ चली गई आज? आज आप मांझी जी कह रहे हैं उनको, कल तक आप कहते थे, क्या कहते कि ये तो कठपुतली है बीजेपी का, ये तो बीजेपी के हाथ में खेल रहा है, आज आप आगे भी जी लगा रहे हो पीछे भी जी लगा रहे हैं। तो ये मुझे समझ में नहीं आया कि आज के बयान के बाद से आपका तमाम वो स्क्रिप्ट लिखने वाली बात, मोदी की बात, वो तुम कहां चली गई आज?
नहीं नहीं तो आज जो है पुष्पेंद्र जी, जी।
जी जी।
जो आज देखिए, आज जो स्थिति है आज वो कहीं न कहीं
आज नए स्क्रिप्ट राइटर आ गए हैं। जी
नीतीश भी तो आडवाणी की स्क्रिप्ट पे काम कर रहे
जो है एकदम साफ सुथरी नजर आ
जी।
थे।
रही है। चाहे तो राज्यपाल के अभी भाषण की बातें चर्चाएँ हुई, और, और दूसरी बात है कि जो भारतीय जनता पार्टी के जो लोग हैं, यानी अमित शाह जी की जो स्क्रिप्ट लिखा हुआ कि जो चर्चा आप कर रहे हैं, ये तो बात साफ झलक रही है कि आज उलझाने का जो काम, आज जो है उलझाने का काम किया गया है।
नहीं चले ये चलिए, आप बीजेपी बीजेपी के रमेश जी, भारतीय जनता पार्टी में स्पष्ट स्पष्ट, आपको क्या लगता है ये सियासी दाव पेच है, सियासी खेल है, आंकड़ों का खेल है, इसमें भारतीय जनता पार्टी एक सियासी पार्टी की तरह जो बिहार के सियासत में के हिसाब से जो सूटेबल है उस तरह से आगे पीछे, दो कदम आगे एक कदम पीछे, या जो अपनी रणनीति है उसको नए तरीके से लगातार, या कहीं रणनीतिकारों की कमी है आपके पार्टी में?
राजनीतिक स्वरूप को सियासतदानों का स्वरूप भले ही समझ लें, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ऐसी सियासतदानों के बीच में ऐसे कृत्य नहीं करती जहाँ असंवैधानिक हो और जहाँ न, आ, नहीं नहीं ये दूर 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 तक अगर देखिए अगर ऐसा है कि ये गलती इनकी नहीं है बेचारा पूरा जो है जनता परिवार का जमावड़ा जो है मोदी जी के उससे जो
जो कुछ बिहार में हो रहा है, जो कुछ बिहार में हो रहा है, उसमें उसमें तमाम सवाल भारतीय जनता पार्टी से भी। जी। आप आप आप
नहीं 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 नहीं
है
आप आप मामले
नहीं नहीं। रतन जी
पीड़ित है
को,
वो इशू नहीं है।
ले
आप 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 इशू को डाइवर्ट, रमेश रमेश जी,
रतन जी वो इशू नहीं है।
जी।
जो कुछ मांझी प्रकरण से जो कुछ वहाँ पे हो रहा है, उसमें लगातार बीजेपी के नेताओं से ऑन रिकॉर्ड, ऑफ़ रिकॉर्ड अलग अलग बयान दिए जा रहे हैं। आज जो बयान आए हैं सीक्रेट बैलेट की पहले आपने बात की, आज भी सुशील मोदी कह रहे हैं कि वहाँ सीक्रेट बैलेट के ज़रिए वहाँ पे ये चीज़ें हो। आखिर क्या रणनीति क्या है? कौन रणनीति बना रहे हैं? कौन पहले मांझी के सहानुभूति, अब मांझी भ्रष्ट हो गए?
नहीं एक एक
जी।
दिलीप सवाल ये नहीं है कि रणनीति बना रहे हैं।
तो एक तो ऐसा है कि रणनीति का दायरा कभी किसी टेबल और किसी उस पर डिबेट पर नहीं बनता नहीं होता है।
नहीं होता है। जी। जी।
लेकिन लेकिन यह है कि रणनीति में कोई कहीं स्वच्छंदता के दायरे से पर, परे नहीं हो सकती और अगर होती तो इनकी तरह से प्रेशर ये इलीगल प्रेशर है जल्दबाजी है क्योंकि राज्यपाल के सामने परिस्थिति एक विकराल हो गई है एक असंवैधानिक परिस्थिति में एक एक ऐसी पोस्ट वाले व्यक्तित्व और वो एक असंवैधानिक प्रक्रिया को अपना ये संभव नहीं है और उन पर टीका टिप्पणी करना भी औचित्यपूर्ण नहीं है क्योंकि
जी।
इस
अभी जो है वो चीज कोई देखी नहीं गई।
जी। चलिए।
इसमें दिलीप जी एक छोटी सी जानकारी मैं देना चाहूँगा, बहुत पुष्ट नहीं है, उसको आप पुष्ट कर लीजिएगा। जहाँ तक मेरी जानकारी है कि जो सीक्रेट वोटिंग का प्रावधान है वो एनडीए सरकार में ही खत्म कर दिया गया है।
जी।
अब सीक्रेट वोटिंग का प्रावधान है ही नहीं।
नहीं नहीं इसमें भी लीगल लेकुना मैं बता दूँ।
ये इसलिए अब ये और वो सुशील मोदी ये
नहीं नहीं लीगल जहाँ परिस्थितियाँ
नहीं
डिमांड कर रहे हैं,
जी।
गवर्नर का
जहाँ पर लीगल
चलिए
प्रोरोगेटिव नहीं हो सकता है।
नहीं नहीं
क्या ऐसा
ये
रमेश जी कुछ कह रहे हैं।
है?
जो मुझे पता है कि एनडीए
देखिए
रमेश रमेश जी रमेश जी कह रहे हैं रमे,
सरकार में उसको खत्म कर दिया गया है।
ऐसा
वो
रमेश जी बता जी।
है नहीं नहीं इसमें मैं बता दूँ क्योंकि मैं भी रिटर्निंग ऑफिसर रहा हूँ पंजाब का भी था। जहाँ परिस्थितियाँ जनता दल का बता रहा हूँ जनता दल का मैं इंचार्ज रहा हूँ जिसके ऊपर रेट लालू जी ने शरद जी के बीच में हुई उसका इंटरनेशनल मीडिया में उछला।
जी।
जहाँ परिस्थितियाँ विकराल हो जाए ट्रायंगल सिस्टम बिगड़ जाए तो वहाँ पे सीक्रेट सिस्टम ही यही प्रोसीजर है कि भाई ऐसा है कि जरूर
क्या वो प्रावधान अभी भी है?
प्रावधान कहीं भी नहीं गया है,
सीक्रेट बैलेट का।
नहीं नहीं अभी प्रावधान है या उसको खत्म है?
बिल्कुल है,
जी चलिए चलिए।
तो इसलिए वो कहीं
यामीन साहब आप जरा थर्ड एम्पायर की तरह तमाम चीज़ों को देख रहे हैं बिहार में इस वक्त।
नहीं, उसको चेक कीजिएगा, मेरे ख्याल से उसको खत्म कर दिया गया है।
जो कुछ बिहार में हो रहा है एक आम आदमी पार्टी का हालाँकि बिहार में अभी स्टेक नहीं है बहुत ज़्यादा फिर भी आपने दिल्ली में इतनी बड़ी उम्मीद लोगों के मन में उजागर किया है लोगों को जब जागृत किया है जगा दी है
नहीं इतनी जगह दी है कि लोग सो ही नहीं
देखिए
तो लोग सोच सोच
पा रहे हैं।
दिलीप साहब दिलीप साहब कल तक बीजेपी के हर छोटे बड़े नेता एक ही बात कहते थे कि महादलित मुख्यमंत्री के साथ ऐसा किया गया, महादलित मुख्यमंत्री के साथ जुल्म हो रहा है।
रहे हैं। जी। अन्याय हो रहा है। जी।
यानी वो कह रहे हैं कि भाई हम 120 एमएलए लेकर राष्ट्रपति के सामने परेड करा रहे हैं, तो कराई भी और फिर भी कह रहे हैं महादलित के खिलाफ।
जी।
यानी ये इनकी एक ही सिद्धांत रहा है, समाज को बांटना, महादलितों का हमदर्दी लेना।
वो तो पहले नीतीश कुमार बांट चुके हैं वो।
लेकिन एक मिनट, एक मिनट सर, एक मिनट प्लीज।
जी जी।
तो समाज को तो बहुत लोग बांट रहे हैं।
लेकिन जैसे ही जैसे ही
चलिए
कुछ लोग
आज
आपकी बात बिल्कुल
हैदराबाद में बांट रहे हैं कुछ यूपी में
जैसे ही
जायज़ है। जी।
बांट रहे हैं।
जैसे ही आज
ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ यही बांट रहे हैं।
जी।
जैसे ही आज मांझी जी ने ये कन्फेस कर लिया कि भाई ठेकेदारों से कमीशन नीचे से लेके ऊपर तक आ रहा, हमारे पास भी आता है, हम इसको अच्छे काम के लिए लगाएँगे।
जी। जी।
तो अब ये लोग यू टर्न लेकर कह रहे हैं कि चूँकि ये भ्रष्ट है, हमें महादलितों से तो मोहब्बत है, मगर मांझी जी चूँकि भ्रष्ट हैं इसलिए हम इनका साथ नहीं दे रहे हैं। और मेरा ये मानना है निजी तौर पर कि 20 तारीख से पहले पहले कुछ ना कुछ आपके सामने ऐसी बात आएगी जिसको अभी हम मान के नहीं चल रहे हैं, ऐसा होगा
जी। जी। अभी ये अभी ये रणनीति का ये जी।
20 से पहले, क्योंकि अब ये अभिभाषण पढ़ेंगे राज्यपाल महोदय, तो अभिभाषण जो होता है वो सरकारी कमिटमेंट्स होती हैं कि वो क्या करेंगे सब पब्लिक के लिए, और अभिभाषण के तुरंत बाद जो सरकार गिरने जा रही है उस अभिभाषण का मतलब क्या है, तो वो वहां तक शायद ना पहुंच पाए, इससे पहले कुछ ना कुछ हो जाएगा,
जी। ये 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 जी बड़े इंटरेस्ट चलिए चलिए। ये ये जी। ये ये ये
यामीन साहब, अगर परिभाषा
ये टर्न लिया जा रहा है।
बड़ी इंटरेस्टिंग
अगर परिभाषा आप गवर्नर और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया और जस्टिस तक पहुंच जाएंगे तो आप यहाँ डाइस पर बैठने का कोई औचित्य नहीं रहेगा आपका।
चलिए चलिए चलिए, जरा जरा हमारे पास समय कम है रमेश जी हमारे पास समय कम है।
आपकी परिधि आप आप कॉन्स्टिट्यूशनल दायरे में हो, आप उसके अगेंस्ट नहीं
दो दो तीन आज आज पुष्प पुष्पेंद्र ए, एक
हाँ वही
जा सकते आप।
तरफ़ एक तरफ़ हम देख रहे हैं
उसको
उसके अगेंस्ट,
बीजेपी का
परवाह उसको परिभाषित मत करिएगा,
उसके अगेंस्ट कोई नहीं जा रहा,
रमेश जी रमेश जी या, यामीन साहब
वो डिफाइन करने का राइट नहीं है।
नहीं।
या, यामीन साहब रमेश जी पुष्प एक तरफ़ बीजेपी का यू टर्न या स्पष्ट नीति या ये रणनीति बीजेपी की रणनीति का हिस्सा जो भी इससे मान लेके देखें लेकिन पहले अन्याय हो रहा था जेडीयू के अंदर घमासान थे आज नीतीश के साथ आपने सत्ता भी चलाया आज वो नीतीश भी भ्रष्ट हैं सडनली मांझी भी भ्रष्ट हैं पहले उनके ये जो बीजेपी की आ, की आ, जो सियासत है इस वक्त बिहार में क्या इसको आप आ, समझ पा रहे हैं कि कोई रणनीति है या कंफ्यूज्ड नीति है?
देखिए, मुझे लगता है कि जिस तरीके से दिल्ली के चुनाव में जो लोग सिपे सालार थे, जो लोग डिसीजन ले रहे थे, जो रणनीति बना रहे थे दिल्ली में, उनके बारे में भी पूरा देश जान गया है कि वो रणनीति उन्होंने कैसे बनाई और कितने आपस के कंट्राडिक्शंस हैं, कि एक दूसरे को हिल्ले लगाने में लगे थे, कोई कोई हर्षवर्धन को हटाना चाहता था, कोई जगदीश मुखी को लाना चाहता था, ये तमाम सारी चीज़ों का आपको नजर नहीं आया। मुझे लगता है करीब करीब वही लोग इस वक्त बिहार के भी इंचार्ज हैं और बिहार में यहाँ जो जो केंद्रीय नेतृत्व है वो एक अलग भाषा बोल रहा है और जो वहां राज्य का है वो एक अलग भाषा बोल रहा है। वहां जो बिहार के अंदर कई सारे मुख्यमंत्री उत्तर वहां जो बनने वाले हैं चुनाव के बाद, उनके अपने हित हैं। तो मुझे लगता है डिस्कनेक्ट है, कंफ्यूज नहीं है, ये कोई रणनीति का हिस्सा नहीं है, ये पार्टी के अंदर एक घमासान मचा हुआ है, उसका हिस्सा है, जिसके कारण जो महादलित, जिसके वोट बैंक के लिए भारतीय जनता पार्टी इतनी चिंतित थी और उसको बार बार महान दलित कह रही थी, महान दलित के साथ हो रहा है, देखिए सब सारे लोग मिलकर कर रहे हैं, एक दलित को डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे। तो मुझे लगता है यकायक उस दलित के अंदर जो इनको भ्रष्टाचार नजर आया, जो भ्रष्टाचार के बारे में दिसंबर में भी आरोप लगा चुके थे, यह रणनीति का मुझे कोई हिस्सा नहीं लगता।
उन्होंने
इस रणनीति का क्या हिस्सा होगा कि एक वोट बैंक को जो आपके साथ खड़े होने के लिए तैयार था उसको आप भ्रष्ट कह के दूर कर रहे हैं। मुझे लगता है कि उत्तर यहां जो दिल्ली में हुआ है उसकी रणनीति के
नहीं लेकिन अब आप भ्रष्ट
ले,
तहत ही
करके दूर करने की
ले,
मुझे लगता है।
अब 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 ए, एक सेकंड रमेश जी जी।
लेकिन पुष्पेंद्र जी पुष्पेंद्र जी इसमें ए, एक मिनट ऐसा है कि ये महादलित वाला जो कार्ड है एजेंडा है ये आज नीतीश जी जिससे पीड़ित हैं ये उन्हीं का बखान उन्हीं की प्रक्रिया उन्हीं की सोच थी।
नहीं नहीं, लेकिन आप तो इसको बचाने में लगे थे ना।
और आज महादलित कार्ड उन्होंने प्रारंभ किया और महादलित कार्ड पूरे देश में एक मैसेज देने का काम किया।
नहीं, मेरा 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 जी। नहीं लेकिन चलिए चलिए।
ये हाजमा उनका बिगड़ा है अब हाजमा इधर उधर फेंका
चलिए हाजमा उनका बिगड़ा है वो तो ठीक है लेकिन आपका हाजमा क्यों
लेकिन
जाए उसका कोई
बिगड़ रहा है ये सवाल
लेकिन
औचित्य नहीं है।
है।
आपका यकायक क्यों बिगड़ा?
ये सवाल है जो जो ए, एक सेकंड हिमांशु जो आप मांझी खुद कह रहे हैं वो एक्सेप्ट कर रहे हैं कि कमीशन हमारे पास आता था इसको किस काम में लगाते थे वो अलग बात है।
हमारा हाजमा जहाँ था वही है।
तो इसके बाद भारतीय जनता पार्टी के नेता के पास कोई विकल्प भी नहीं रहता है कि आप उनको भ्रष्ट नहीं कहें।
नहीं देखिए दिलीप जी ये ए, ए, एक चीज़ मैं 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 जी।
तो मैं मेरा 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 जी तो मेरा ये मैं ये समझना चाहता हूँ कि मुख्यमंत्री किसी भी प्रदेश का मांझी मजे हुए खिलाड़ी की तरह सियासत कर रहे हैं और वो सामने आके कह रहे हैं देखिए कमीशन आता था। तो मैं ये समझना चाहता हूँ कि ये तमाम जो जी ये स्क्रिप्ट जी
ये जी मैं मैं दिलीप जी एक चीज़ कर रहा हूँ हाइपोथेटिकल है अभी लेकिन आपको आज न कल चीज़ें सामने आ जाएँगी।
जी जब
मांझी जी ने जो बयान दिया है उसके बाद उस बयान के बाद उसने उन्होंने सफ़ाई दी है। वो बयान का मतलब सीधा ये था कि ये मुख्यमंत्री की कुर्सी तक कमीशन पहुँचता था। वो आज न कल नीतीश कुमार को कटघड़े में खड़ा करने के लिए वो बयान दिया गया है।
जी।
मांझी जी को अपरिपक्व समझने की जो गलती नीतीश कुमार ने की थी, वही गलती आप लोग कर रहे हैं। वो कोई भी बयान अनर्गल नहीं देते हैं, बिना सोचे समझे नहीं देते हैं। उस बयान का एक कैलकुलेटिव वो कैलकुलेशन करके देते हैं। ये जो बयान दिया गया है, ये उन्होंने स्वीकारती नहीं है, स्वीकारा नहीं है कि मैं कमीशन लेता हूँ। कहने का मतलब है कि अभी तक जितने भी आप उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मांझी से जब सवाल पूछा गया, उन्होंने कहा कि नहीं, मेरे जमाने में कहा पुल बना है, क्योंकि टेंडर थोड़े हुआ है।
जी
तो हमारे जमाने में टेंडर नहीं हुआ तो वो कमीशन कैसे मिला? तो उनके कहने का मतलब है कि मुख्यमंत्री की कुर्सी तक पहुँचता था। ये बात देखिए,
जो जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स थे
तो उसी उसी
जी जी, ये ये
उसमें बिहार के मुख्यमंत्री
तो उसी पुल तो आप ये कह
वो वो कहना कुछ और चाह रहे हैं, घेरना किसी और का चाह रहे हैं।
जी
ये चीज़ें आपको धीरे धीरे आज न कल
नहीं तो उसका मतलब यह
जी ये
ये चीज़ें मांझी जी स्पष्ट
हुआ कि वो ये
तो ये है
कर देंगे।
नहीं नहीं मतलब
कि बिहार में अगर इसका
ये आप
नहीं नहीं दिलीप
मतलब ये है कि सुशील कुमार मोदी का जो बयान है वो मांझी पे नहीं है वो नीतीश कुमार के ऊपर है।
जी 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 जी
नहीं नहीं इसमें एक और बात ये ये बात भी ये
जी जी
जी जी
कह रहे हैं मैं एग्री
जी
जी
कर रहा हूँ इसका मतलब यह है कि नीतीश कुमार कुर्सी पे आने के लिए आतुर इसी काम के लिए हैं सिर्फ़।
जी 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 जी
That is that's
कारण ये है, अब आए हैं।
जी जी ये
why is in his in hurry
पुष्पेंद्र जी अब असलियत पर आए हैं।
ये और जो आप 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 जो कर रहे हैं, बीजेपी जो माहौल बना रही है, बीजेपी को मांझी से खतरा नहीं है, बीजेपी को खतरा नीतीश कुमार से है। तो बीजेपी की पूरी कोशिश होगी कि ऐसा माहौल, ऐसी परिस्थिति बनाई जाए कि नीतीश कुमार को अधिकतम कटघरे में खड़ा किया जाए।
जी
बनी हुई परिस्थिति को हम क्या बनाएँगे?
जी।
परिस्थिति बनी हुई है।
नहीं नहीं सवाल तो यह भी उठेगा आठ साल अगर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार होके अगर वहाँ पे
दिलीप जी दिलीप जी एक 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 सवाल।
अगर हाँ तब भी तो पुल बन रहे थे।
अगर वहाँ पे कमीशन जाता था तो क्या
नहीं दिलीप जी एक सवाल।
तो डिप्टी सीएम के पास नहीं जा रहा था पैसा।
ये कमीशन उसमें बात उसमें उसमें सिर्फ़ सीएम तक था सीमित था ये भी सवाल
एक सेकंड एक सेकंड का एक सवाल है मेरा।
बात तो सीएम की
उठेंगे।
मेरा एक सेकंड का एक
है, डिप्टी
चलिए हमारे
सवाल है।
सीएम का टॉपिक ही नहीं है।
पास समय खत्म हो गया है लेकिन
मेरा एक सेकंड का
सीएम की बात है साहब।
यामिन चौधरी जी लास्ट वर्ड।
एक सेकंड का एक मेरा सवाल है रमेश जी से।
जी।
आपके नेताओं ने मांझी जी को भ्रष्ट घोषित कर दिया।
उन्होंने खुद जी।
तो ये मान, ये कहा है ना कि वो भी भ्रष्ट है, वो भी भ्रष्ट है। तो क्या ये मानकर चला जाए कि भारतीय जनता पार्टी मांझी जी की सरकार बचाने में उन्हें समर्थन नहीं देगी? क्योंकि वो भ्रष्ट है, बताए।
चलिए ये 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 अभी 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 तो 20
ये तो बीस को ही तय होगा ना।
ये कोई किसी किस्म की मदद नहीं करेगी।
तारीख को तय होगा। फ़िलहाल यामिनी चौधरी जी, रमेश जी, मिथिलेश
मैं पहला चीज़ तो
भ्रष्ट लोगों से दूर।
जी, हिमांशु जी, पुष्पेंद्र जी, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
सुशील मोदी जी।